हे गाइस, ये पार्ट 14 बोले तो लास्ट पार्ट है, तो जल्दी जल्दी हम लोग इस ड्रामा को कंप्लीट करते हैं, फिर नया ड्रामा भी तो देखना है ना। तो इस पार्ट की शुरुआत में गोनान जो है जो को लंच करने के लिए लेके जाता है और वहाँ पर इम्प्रेस करने के लिए उसकी सारी फेवरेट डिशेस ऑर्डर कर रहा था। अब जो भी कंफ्यूज हो जाती है, वो उसे कहती है तुमने मेरा लेटर पढ़ा क्या, तुमने कभी उस लेटर का रिस्पॉन्स नहीं दिया, तो मुझे लगा कि शायद तुमने इस मैटर में सोचा नहीं है। अब गोनान बिना सोचे समझे कह देता है अगर तुम्हें मेरी हेल्प करनी है तो तुम तो कभी भी आ सकती हो। अब जो गुस्सा जाती है उसे सोचने लगती है कि वो सच में 5% शेयर के ही मेरे पीछे पड़ा था। वो कहता है ठीक है, जा कर के लेटर पढ़ो फिर मुझसे बात करो, जब बुलाओगे मैं आ जाऊंगी। गोनान घर जा कर के देखता है, तब उसे समझ में आता है कि ये ढक्कन लड़की 5% शेयर के बारे में बात कर रही थी। तभी उसे उसका कॉल आता है और वो उसे कहती है अरे यार कांड हो गया, तुम्हारी मॉम ना मुझे फ़ोन की थी, उन्होंने कहा कि वो तुम्हारे पहले वाले घर पे है और वहाँ पर तो कोई और ही रह रहा है और मैंने उन्हें नहीं बताया कि हमारा ब्रेकअप हो गया है, तो बाकी का मैटर ना तुम संभालो। गोरन कहता है सिर्फ एक बार मेरी हेल्प कर दो, मैं मॉम को थोड़ी देर में बता दूंगा। जो कहती ठीक है चलो। इसके बाद वो अपनी मॉम को रिसीव करता है, अपने नए वाले घर लेकर के जाता है जो वहाँ पर पहले से ही सेटल हो चुकी थी। वहाँ पर वो लोग मस्ती में अपना बात बात करते हैं। हालांकि गोनान की मॉम को इन दोनों के ब्रेकअप के बारे में पहले से पता था, लेकिन वो दोनों में से भी किसी को कुछ भी नहीं कहती हैं। वो गोनान को कहती है कि मुझे भूख लगी है, चलो हम लोग डिनर करने के लिए चलते हैं। सब साथ में जाते हैं डिनर करने के लिए और वहाँ पर उनकी मॉम दिमाग लगाती है और कहती है कि मुझे आज यहीं पर स्टे करना है, काफ़ी रात हो गया है तो मैं अकेले घर नहीं जाने वाली हूँ। अब गोनान जो का शकल देखने लगता है कि जो आज उसका हेल्प करेगी या नहीं, वो उसे पूरा प्लीज़ प्लीज़ करने लगता है। इन दोनों के झगड़े को उसकी मॉम देख के पूछती है क्या हुआ, तो जो नाटक कर देती है कि अरे मैं तो बस इसका टाई ठीक कर रही हूँ, कोई दिक्कत नहीं है हम दोनों के बीच। घर जाने के बाद इससे पहले कि ये दोनों उस इम्पोर्टेंट टॉपिक पर बात कर पाती, गोनन की मॉम बीच में आती है और गोनन को शॉपिंग करने के बहाने वहाँ से लेकर के जाती है। वो शॉपिंग मॉल में गोनन से पूछती है कि आखिर हुआ क्या है, मुझे पता है कि तुम दोनों का ब्रेकअप हो गया, मैटर क्या था। तब जाकर के गोनन अपनी गलती एक्सेप्ट करता है और सारा बात बताता है। उसकी मॉम उसे समझाती है कि जो अच्छी लड़की है उसे कैसे ना कैसे करके तुम मना लो, मुझे पता है कि वो अब भी तुमसे प्यार करती है, वो मान जाएगी। नेक्स्ट मॉर्निंग से ना गोनन की मॉम लग जाती है दोनों के बीच में पैचअप करवाने के लिए। वो गोनन का पूरा बड़ाई किया जा रही थी कि मेरा बेटा कितना अटेंटिव है, वो मेरी होने वाली बहू का कितना ख्याल रखता है, देखो तो। और गोनन भी बिल्कुल भोला वाला बच्चा के जो का ख्याल रख रहा था। वहाँ पर गोनन की मॉम थोड़ा सा इमोशनल ड्रामा करके जो को इस बात के लिए मनाती है कि वो उसके साथ हॉट वाटर बाथ लेने के लिए जाए। अब जो भी थी इमोशनल वो भी बात मान जाती है। हमारे यहाँ तो लव मैरिज के नाम पे ही ड्रामा हो जाता है और यहाँ तो इसकी मम्मी उसे सपोर्ट करिए, इन्हीं का सही है। खैर वो लोग थोड़ी देर बाद दूसरे होटल में जाते हैं जहाँ पर वो लोग हॉट बाथ एंजॉय करने वाले थे। गोनर और जो का अलग कमरा बुक था जहाँ पर बिल्कुल हनीमून वाले स्टाइल में सब कुछ डेकोरेटेड था।
वो दोनों देख करके पूरा एम्बेरस हो जाते हैं। गुनान सोचता है जो को एक्सप्लेन करने के लिए कि शेयर वाला क्या मैटर था, लेकिन जो अभी सुनने के लिए रेडी नहीं थी। वो बोल के ये बहाना करके वहाँ से निकल जाती है कि गुनान की मॉम उसका वेट कर रही होंगी। दोनों अपना मस्ती में नहा रही थी और बगल वाले बाथ टब में गुनान था, वो दोनों की बातें सुन रहा था। वहाँ पर गुनान की मॉम जो को गुनान के बारे में बहुत सारी बातें बताती हैं और ये भी बोलती हैं कि उन दोनों के बीच मिसअंडरस्टैंडिंग हुई थी। हालांकि शुरुआत में गुनान ने जो को इसी रीज़न से शादी करने के लिए प्रपोज़ किया था, लेकिन धीरे धीरे उसे तुमसे प्यार हो गया। वो उसे बहुत सारी बातें बताती हैं। जो भी उसे इम्प्रेस धीरे धीरे हो ही रही थी। जो अचानक से उठती है कोई सामान लेने के लिए तो उसे चक्कर आने लगता है, वो वहीं पर गिरने लगती है। गुनान जल्दी से दूसरे वॉशरूम से आता है और उसे वहाँ से उठा के लेकर के जाता है। एक्स्ट्रा वर्कलोड की वजह से उसे चक्कर आ गया था। जब उसे होश आता है तो वो देखती है कि वो उसका ख्याल रख रहा है, कहीं ना कहीं तो वो उसे इम्प्रेस होने ही लगी थी। गुनान उसे कहता है कि ऐसा है कि मैं यहीं पर हूँ, अगर कुछ चाहिए होगा तो मुझे बता देना। और वो वहीं पर आराम करने लगता है। जो सिर्फ उसे प्यार से देख रही थी कि ये सही बंदा है या गलत, इसे उसे चूज़ करना चाहिए वापस या नहीं। वो लोग अपने अपने घर जाते हैं। जो काम करते करते ही सो जाती है। गुनान जब उसे देखता है कि वो ऐसे ही सोई हुई है तो उस पर अपना ब्लेजर डाल देता है। वो सोते हुए उसे इतनी प्यारी लगती है कि उसके फॉरहेड पर किसी कर लेता है। और इसके बाद जो की नींद खुल जाती है। वो बोलती है कि मैं जा रही हूँ, मेरा काम हो गया है। गुनान उससे कहता है कि चलो मैं तुम्हें छोड़ देता हूँ। वो उसे उसके घर छोड़ने के लिए जाता है। वहाँ पे फाइनली गुनान को अलोन टाइम मिलता है। वो उसे अपनी सारी बातें बताता है। जो उसे कहती है कि अब तुम मुझे क्यों बता रहे हो ये सारा चीज़, तो गुनान उसे एक्सप्लेन करता है क्योंकि मैं नहीं चाहता कि अब तुम मेरे बारे में गलत सोचो, क्या तुम मुझे एक और मौका दोगी? जो कहती है मुझे सोचना पड़ेगा, मैं ऐसे ऑन the spot answer नहीं दे सकती हूँ। ये बोल करके वो वहाँ से चली जाती है। अगले दिन गुनान ना यीन को जो से दूर रखने के लिए उसे कोई दूसरे शहर कोई प्रोग्राम अटेंड करने के लिए भेज देता है और पूरा खुश होकर के आज जो का मीटिंग करने के लिए आने का वेट करता है। लेकिन जब जो के कंपनी से दूसरे लोग आते हैं और उसे पता चलता है कि जो को भी उसी शहर में भेज दिया गया जहाँ पर उसने यीन को भेजा है, तो वो तो अपना सर पीट लेता है कि मेरा तो किस्मत ही ख़राब चल रहा है, ये दोनों को दूर रखने के चक्कर में है और किस्मत उन्हें मिलाई जा रही है। वो जियाओ को बोलता है कि जितना जल्दी हो सके वहाँ का एक प्लेन टिकट करने के लिए उसे जल्दी वहाँ पहुँचना था। जो और इन मिलते हैं, एक दूसरे को नए शहर में देख करके पूरा खुश हो जाते हैं। दोनों मस्त मस्त पिक्चर क्लिक करके अपने सोशल मीडिया पर अपलोड करते हैं। और जब ये चीज़ गुना देखता है ना कि दोनों मिल गए हैं और चिपक चिपक के फ़ोटो क्लिक करा रहे हैं, तब उसकी बेचैनी और बढ़ जाती है और उसके पास कोई ऑप्शन नहीं था। उसे सिर्फ एक बिजनेस क्लास में नहीं, इकोनॉमी क्लास में एक एरोप्लेन में सीट मिलती है और उसे उसी के थ्रू जाना पड़ता है। अब बेचारे का पब्लिक एंजाइटी और ऊपर से इस तरीके से उसे झेल करके जाना पड़ता है। लेकिन कहते हैं ना, प्यार में बहुत सारे मुश्किलों का सामना करना पड़ता है, तो गुनान कुछ यही कर रहा था। बेचारा बच्चों के हल्ला से तो बहुत तंग आ गया था, लेकिन फिर भी बस जो को ध्यान करके वहाँ पर पहुँचने वाला था। इधर मस्त मस्त यीन अपना कोट वोट पहन के आया था। वो उसे कहता है कि एक्चुअल में मुझे तुम्हें कुछ कन्फेस करना है, मुझे ना तुमसे प्यार हो गया, मैं ना जब से तुम्हें देखा था तब से तुम्हें प्यार करता हूँ। मुझे ये कार्टून वगैरह उतना पसंद नहीं था, लेकिन मैं सिर्फ तुम्हारी वजह से उन पर काम कर रहा था। अब जो को समझ में नहीं आता कि वो क्या बोले, तो इस बात पर ये हंस देता है और बोलता है कि मैं तो मजाक कर रहा था यार। बेचारा सेकंड मेल लीड को ऐसे क्यों दिखाते हैं यार। वो लोग वहाँ पे फायरवर्क देखने लगते हैं और जो जो थी वो गुनान को मिस कर रही थी। पिछले टाइम में वो दोनों साथ थे ना, ब्रेकअप का ये सबसे बुरा चीज़ लगता है मुझे। तभी वहाँ पर गुनान को आता हुआ देखता है इन, तो वो जो को जानबूझ करके हक कर लेता है। उसे कहता है कि अब मैं तुम दोनों को मिलाने वाला हूँ, बस तुम देखते जाओ। अब उसे हक करते देख करके गुनान को काफ़ी बुरा लगता है। वो गुनान को कहता है कि अगर तुम्हें कुछ और काम नहीं है तो मैं जो को लेकर के जा रहा हूँ पिक्चर देखने के लिए। और थोड़ी दूर बाद जैसे ही जो उसे पीछे मुड़ती है ढूंढने के लिए तो गोनान मिलता नहीं है। वो उनको छोड़ करके उसे ढूंढने निकल जाती है। फाइनली काफ़ी देर ढूंढने के बाद गोनान उससे मिलता है, जो कि बहुत सारे बलून्स लेकर के खड़ा था। वो उसे सॉरी बोलता है, काफ़ी सारी बातें बोलता है। सब लोग उनका वीडियो रिकॉर्ड कर रहे थे और फाइनली इतने रोमांटिक तरीके से कोई सॉरी बोलेगा तो भला कोई क्यों ही ना माफ़ करे, तो जो उसे माफ़ कर देती है। फाइनली दोनों का पैचअप हो जाता है। अगले दिन वो उसे ऑफिस में आकर के धमकी देता है कि देखो बेटा, अपनी जान को तुम्हें दिया हूँ, अगर लाइफ में कभी भी मुझे पता चला ना कि जो तुम्हारी वजह से रोई है तो मैं उसे वापस लेकर के जाऊँगा, ख्याल रखना उसका। और फिर सब कुछ नॉर्मल होने लगता है। गोनान और जो ऑफिस में रोमांस कर रहे थे, जो उसे कहते कि मैंने कहा ना अभी थोड़े से अपने रिलेशन को सीक्रेट रखते हैं। यहाँ पे कुछ ज़्यादा ही रोमांटिक तरीके से गोनान जो को किस करता है और फिर से एपिसोड 1 वाला हरकत होता है, यानी कि वहाँ के जो कर्टन थे वो उसको ऑफिस के गिर गए थे और अब वो कर्टन के पीछे बैरियर नहीं लगाया था, पूरा क्लीन ग्लास था। तो सबको इनडायरेक्टली पता चल जाता है कि दोनों फिर से रिलेशनशिप में आ गए हैं। अगले दिन गोनान का एक बहुत बड़ा कॉन्फ्रेंस होने वाला था, जहां पर गोनान को स्पीच देना था। तो वो एक रूम में अपना मस्ती में जो को मैरिज प्रपोजल देने का तैयारी कर रहा था और उसने माइक गलती से ऑन कर दिया था। जो दौड़ते हुए जाती है और सबसे पहले तो उसका माइक ऑफ करती है और बोलती है कि सबने तुम्हें मुझे प्रपोजल करते हुए सुन लिया है, अब मैं इस सिचुएशन में तो हाँ नहीं ही बोलने वाली हूँ। तो गोनान बेचारा चुपचाप स्टेज पर जाता है और अपना स्पीच देता है। सच में अगर प्यार सच्चा होना तो वो इंसान को पूरी तरीके से बदल के रख देता है। इस ड्रामा की होती है एक हैप्पी एंडिंग, क्योंकि गोनान इस ड्रामा के लास्टिंग में बहुत ही ग्रैंड तरीके से जो को मैरिज के लिए प्रपोज करता है और जो हाँ भी कह देती है। तो कौन कौन इस ड्रामा के इस पार्ट के यहाँ तक आया है, ज़रा फिर से कमेंट में ए बोल के अटेंडेंस लगाना। तो चलिए जल्दी ही मिलते हैं हम लोग एक नए ड्रामा में।